मेरे सामने जो आप प्लांट देख रहे हैं फ्रेंड्स, इसका नाम ZZ Plant है। ये बहुत ही पॉपुलर प्लांट है। गार्डनर्स जो स्पेशली इंडोर्स प्लांट ग्रो करते हैं वो बहुत ही अच्छे तरीके से ZZ Plant का ध्यान रखते हैं और ग्रो करते हैं। लेकिन कुछ इश्यूज उनके प्लांट्स में भी आ जाते हैं। कुछ ऐसी गलतियां वो अपने ZZ Plant को ग्रो करने के टाइम कर देते हैं जो उन्हें नहीं करनी चाहिए, जिसकी वजह से उनके प्लांट में ये इश्यूज आ जाते हैं। तो उन सारे इश्यूज के बारे में भी बात करेंगे और कुछ ऐसी केयर tips भी इस पौधे के बारे में आपको बताऊंगा जो अगर आप अच्छे से फॉलो करेंगे तो आपका ZZ Plant बहुत अच्छी तरीके से ग्रोथ करेगा। तो चलिए शुरू करते हैं फ्रेंड्स। मेरा नाम अक्षय है और मैं आप सब लोग का the right gardening YouTube channel में स्वागत करता हूं। देखिए, अगर मैं एक सिंपल लाइन में बताऊं ZZ Plant की, अगर आपको केयर करनी है तो आप इसको बिल्कुल केयर करने के बारे में, इसके बारे में छोड़ ही दीजिए, क्योंकि अगर ये ये प्लांट तभी खराब होता है जब इसमें गार्डनर्स जो है ओवर केयर कर देते हैं। देखिए, हम कभी भी किसी भी प्लांट को जब केयर करते हैं तो उसको उतनी ही केयर करनी चाहिए जितनी उसको रिक्वायरमेंट है। प्लांट्स बड़े स्मार्ट होते हैं, वो अपना जो ग्रोथ है वो अपने आप मैनेज कर लेते हैं। उनकी जो नीड्स हैं, जो बेसिक नीड्स हैं, जैसे मिट्टी में आपने क्या डाला हुआ है, आपने उसकी लोकेशन कैसी रखी है, उसका पानी का शेड्यूल कैसा है, अगर आप इतनी चीज़ों का ध्यान रख लेते हैं तो आपका तो आपका ZZ Plant बहुत अच्छी तरीके से लंबी लाइफ जिएगा और बहुत अच्छी तरीके से ग्रोथ करेगा। लोग अक्सर क्या करते हैं कि ओवर केयर कर देते हैं, ज़्यादा जल्दी अपने प्लांट को ग्रो करने के चक्कर में या ज़्यादा अच्छी ग्रोथ देखने के चक्कर में ज़्यादा चीज़ें कुछ ऐसी कर देते हैं जिसकी वजह से उल्टा नुकसान उनके प्लांट को हो जाता है। वो सारी गलतियों के बारे में भी इस वीडियो में बात करेंगे। तो सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ फ्रेंड्स, ये मैं ZZ Plant कितने का लेके आया और कहाँ से लेके आया। ये मैं एक लोकल प्लांट नर्सरी से लेके आया हूँ। मुझे तकरीबन हंड्रेड रुपीज़ का ये प्लांट मिला। अभी तो वैसे ये थोड़ा सा छोटा है, लेकिन मैंने इसको बड़े गमले में लगाया तो ये बड़ा हो जाएगा। इस तो इसको इस तरीके से मैं ट्रेन करूँगा। तो लाके मैंने इसको ये दस इंच के सीमेंट के गमले में पॉटिंग मिक्स अपना जो मैं रेगुलरली हर पौधे के लिए बनाता हूँ, वो ZZ Plant के लिए एक स्पेशल पॉटिंग मिक्स होता है, वो मैं आपको बताऊंगा कि आपने कैसे बनाना है। इसमें आप कोई भी थर्टी परसेंट ऑर्गेनिक थर्टी परसेंट बालू मिट्टी ले लीजिए या कोई भी गार्डन की सॉइल ले लीजिए या पार्क की मिट्टी ले लीजिए, जो भी रेगुलर गार्डन सॉइल वगैरह आपके आसपास होती है वो आप ले लीजिए। इसमें थर्टी परसेंट आप फिर कोई भी ऑर्गेनिक मैन्योर मिला लीजिए। ऑर्गेनिक मैन्योर से मेरा मतलब है या तो वर्मी कंपोस्ट मिला लीजिए या गाय की गोबर की खाद या पत्ती की खाद मिला लीजिए। तीनों ही इसके लिए बेस्ट है। बस ड्रेनेज इंप्रूव करनी है हमने इस पॉटिंग सॉइल की, इसलिए हम इसमें ये ऑर्गेनिक खाद मिला रहे हैं। थर्टी परसेंट इसमें आप या तो कोकोपीट मिला दीजिए या आप इसमें आप सैंड मिला दीजिए, जिससे क्या होगा कि फर्दर एरेशन इंप्रूव होगी आपके जो पॉटिंग मिक्स है, ताकि इसको जो इसका जो रूट है वो रूट बाउल काफ़ी अच्छे तरीके से ग्रोथ कर सके और आपका प्लांट स्ट्रांग बन सके। दस परसेंट जो इसमें बचता है वो आप इसमें नीम खली मिला दीजिए। नीम खली में मिलाने के लिए इसलिए कह रहा हूँ कि नीम खली में नीमाटोड्स होते हैं, तो वो क्या करते हैं, किसी भी तरीके के फंगल इन्फेक्शन को या कोई भी इंसेक्ट अटैक अगर आपके प्लांट के जड़ों में होने वाला होता है तो उसको बचा देते हैं, प्रोटेक्ट करते हैं। तो ये आपका पॉटिंग मिक्स अच्छे तरीके से तैयार हो गया। इसको अच्छे से मिक्स कर दीजिए। इसमें एक चीज़ का आपने ध्यान रखना है, पॉटिंग मिक्स में कोई भी पत्थर नहीं होने चाहिए। अगर आपके पत्थर होते हैं पॉटिंग मिक्स में तो जो रूट है वो ढंग से प्लांट का ग्रो नहीं हो पाएगा और उसकी ग्रोथ में फिर दिक्कत आती है। तो जब कभी भी पॉटिंग मिक्स आप बनाएँ तो उसमें देखिए बड़े बड़े पत्थर ना हो और अच्छे से उसको मिक्स करके फिर आप अपने मनचाहे गमले में उसको ग्रो कर सकते हैं। मैं रेकमेंड करूंगा या तो सीमेंट या मिट्टी का गमला, प्लास्टिक के गमले में आप ZZ plant मत ग्रो करिए क्योंकि उसकी वाटर रिटेंशन इतनी ज़्यादा अच्छी नहीं होती और उस वाटर रिटेंशन ना होने की वजह से आपका प्लांट जो है वो मर सकता है। अब बात करते हैं फ्रेंड्स इसकी लोकेशन कैसी होनी चाहिए। इसकी लोकेशन अब मैं बताता हूँ लोग क्या गलती करते हैं, क्योंकि लोग समझते हैं कि ये एक प्लांट है, इसको बहुत ज़्यादा तेज़ धूप की ज़रूरत होती है, तो इसको ऐसी लोकेशन में रख देते हैं जहाँ पे बहुत ज़्यादा तेज़ चिलचिलाती धूप पूरे दिन की पड़ती रहती है। उससे क्या होता है, इसको इतनी लाइट की ज़रूरत नहीं होती। ZZ plant जो होता है उसको उसको ऐसी लोकेशन चाहिए होती है जहाँ पे ब्राइट इनडायरेक्ट लाइट आती रहे, इसकी लाइट की रिक्वायरमेंट पूरी हो जाती है। इसको अगर आप तेज़ धूप में रख देंगे इसकी पत्तियां जलनी शुरू हो जाएंगी, झुलसनी शुरू हो जाएंगी और नीचे गिरना शुरू हो जाएगा और प्लांट इवेंचुअली आपका मर जाएगा। और आपको समझ भी नहीं आएगा कि आपने धूप में रखा हुआ है तो प्लांट कैसा मर सकता है, क्योंकि कई लोगों की पौधों को लेके ये समझ होती है कि पौधा जो है उसको धूप में ही रखा रखना चाहिए तभी वो अच्छी तरीके से ग्रोथ करता है। ऐसा नहीं है, मोस्ट ऑफ द प्लांट्स के लिए ये चीज़ें सही हैं, लेकिन ZZ plant उनमें से है जिसको कम लाइट की ज़रूरत होती है। अब बात करता हूँ फ्रेंड्स इसकी वाटरिंग के बारे में। वाटरिंग एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है ZZ plant में, अगर आपने इसको अच्छे से ग्रो करना है और मेंटेन करना है। कई लोग क्या करते हैं, अपने ZZ plant में डेली पानी दे देते हैं, वो यही समझते हैं कि पौधा है इसको डेली पानी की ज़रूरत है। गलती करते हैं, वो ऐसा नहीं होता ZZ plant में। दूसरा, इसको अगर वाटरिंग करने की बात अगर मैं बताऊं तो एक वाटरिंग शेड्यूल आपको बनाना पड़ेगा। ZZ plant में आपको शायद हैरानी होगी थोड़ा सुन के, लेकिन आपको 10 से 12 दिन में एक बार पानी देना है, लेकिन अच्छे से पानी देना है। वो पूरे 10 दिन के बाद आपने अगले 10 दिन तक इस प्लांट में पानी नहीं डालना। यही इसकी एक सबसे बड़ी खूबी है कि आप देखेंगे कि ये बहुत ज़्यादा जो मॉल्स है, ऑफिसेज है, वहाँ पे जो ZZ plant पड़े हुए हैं वो बहुत अच्छी तरीके से ग्रोथ कर रहे हैं, क्योंकि ऑफिसेज में क्या होता है कि जो इनकी केयर होती है वो निगलेक्ट होती है, केयर कोई इनकी ढंग से करता ही नहीं है ऑफिसेज में, ऐसे ही वो कोने में पड़े रहते हैं और प्लांट तभी बहुत अच्छी तरीके से ग्रोथ कर रहा होता है। कभी कभी उनमें पानी दे दिया, कभी उनको इनडायरेक्ट लाइट में रखा हुआ है, प्लांट बहुत अच्छे तरीके से ग्रोथ कर रहा है। इसमें दो चीज़ें हमेशा गार्डनर्स गलती करते हैं, या तो बहुत तेज़ धूप में रख देंगे या बहुत ज़्यादा पानी इसमें दे देंगे। ओवर इम्प्रॉपर वाटरिंग की वजह से है जो आपका ZZ plant है वो हमेशा खराब होगा, मरेगा। तो इसमें मैं बोला जैसे वाटरिंग शेड्यूल बनाइए, 10 से 12 दिन में एक बार इसको पानी दीजिए, उससे ज़्यादा पानी देने की इसको ज़रूरत नहीं है। अब बात करता हूँ फ्रेंड्स इसमें फर्टिलाइजर की। फर्टिलाइजर की भी अगर मैं क्लियरली बताऊं तो इस प्लांट को ज़रूरत नहीं है, बहुत ही हार्डी प्लांट है। अगर आपने इसका जो पॉटिंग मिक्स बनाने के टाइम इसमें अच्छे से खाद डाल दी है, जैसा कि मैंने आपको बताया, साल में दो बार ऑर्गेनिक खाद, कोई भी ग्रैनुलर खाद जैसे दानेदार खाद होती है वो इसमें डाल दीजिए, आपका प्लांट बहुत अच्छी तरीके से ग्रोथ करेगा। इसको बहुत ज़्यादा कोई हार्ड और मतलब अलग तरीके के फर्टिलाइजर की जैसे N P K, liquid seaweed fertiliser, उनकी ज़रूरत नहीं होती, उनके बिना भी ये बहुत अच्छी तरीके से ग्रोथ और काम करता है। अब बात करते हैं फ्रेंड्स इसमें किसी तरीके की बीमारियां लगती हैं तो देखिए मेरे इस प्लांट में आज तक अभी कोई बीमारी नहीं लगी, लेकिन मैंने सुना है कि स्पाइडर माइट्स का अटैक काफ़ी होता है इस प्लांट में। तो आप क्या कर सकते हैं, नीम ऑयल कॉन्सेंट्रेट आता है, वो एक कंप्रेस्ड फॉर्म में कॉन्सेंट्रेट आता है जिसको आप पानी में डाइल्यूट करके इस पर स्प्रे कर सकते हैं। तो वो कैसे स्प्रे करना है आपने, एक एम एल लेना, लेना है एक लीटर में और उसको अच्छे से डाइल्यूट कर लेना है। उसमें थोड़ा सा लिक्विड सोप भी मिला दीजिए ताकि उसका और मतलब स्ट्रेंथ बढ़ जाए। उसको हर पंद्रह से बीस दिन में जो सौ से डेढ़ सौ एम एल जो पेस्टिसाइड तैयार होगा प्लांट में ऊपर आप स्प्रे कर सकते हैं और डायरेक्टली आप सॉइल में भी दे सकते हैं। इससे क्या होगा, किसी भी तरीके का इन्फेक्शन, अगर फंगल इन्फेक्शन आपके प्लांट में हो रहा है तो वो होना बंद हो जाएगा। एक और गलती जो लोग इस प्लांट में करते हैं वो करते हैं कि बरसातों का मौसम आ गया तो इसको ऐसी लोकेशन पर रख दिए जहाँ पे इसको पानी मिलेगा। अगेन वो एक गलती होती है, जैसे कि मैंने बताया ओवर वाटरिंग से ये पौधा मर जाएगा। और बरसातों में अगर आपने इस पौधे को ऐसी लोकेशन पर रख दिया जहाँ पे डेली इसमें पानी पड़ रहा है बरसात का, ये पौधा पक्का मरेगा ही मरेगा, आप इसको सेव नहीं कर सकते। तो इसको ऐसी लोकेशन पे रखिए जहाँ पे बरसातों में इसको ऐसी लोकेशन पे रखिए जहाँ पे शेड हो, शेड के नीचे हो, डायरेक्टली पानी इस पे पौधे पे ना पड़े, तो बरसात का मौसम भी आपका प्लांट जो है वो झेल जाएगा। तो ये कुछ चीज़ें हैं फ्रेंड्स जो अगर आप अपने ZZ Plant में फॉलो करेंगे तो आपका प्लांट बहुत अच्छे तरीके से ग्रोथ करेगा। इसको बहुत ज़्यादा एक्सटेंसिव केयर की ज़रूरत नहीं है, अगर मैं आपको सच्ची बात बताऊं। सिंपल केयर करिए अपने प्लांट की, और बहुत ज़्यादा केयर अगर आप करेंगे तो ये प्लांट आपका ख़राब हो जाएगा। जो केयर tips मैंने आपको बताई हैं वही ZZ Plant में फॉलो करिए और बहुत अच्छे रिजल्ट्स आपको देखने को मिलेंगे। अगर इस वीडियो में आपका कोई भी, इस वीडियो के बारे में आपका कोई भी सवाल है, कोई भी क्वेश्चन आप पूछना चाहते हैं तो प्लीज़ comment करके मुझे बताइए, मैं आपको उसका जवाब दूंगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक comment शेयर जरूर करिए। मेरे चैनल को भी SUBSCRIBE करना ना भूलें। और ZZ Plant अगर आपके अलावा आपके गार्डनर्स फ्रेंड्स भी पसंद करते हैं ग्रो करना तो उनके साथ भी ये वीडियो शेयर करिए ताकि वो भी जो गलतियां कर रहे हैं तो ना करें, और अगर इस प्लांट को ग्रो करना चाहते हैं तो इसके बारे में केयर tips जरूर सीख के उसको अच्छे से ग्रो कर सके। तब तक के लिए अपना बहुत सारा ध्यान रखिए friends. Thank you, good bye.